दोस्तों, सीजन जाने से पहले इस रेसिपी को बनाना तो बनता है, तो आप इसे ज़रूर से बना लीजिएगा। मेरी वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं आशा मिश्रा, मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिया है मटर और साथ में मैंने एक बंच methi लिया है, जिसको हमने अच्छे से धो करके और छोटे छोटे टुकड़ों में methi को मैंने कट कर लिया है। साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक ओनियन कट करके और ले लिया है। पाँच से सात मैंने यहाँ पे काजू लिया है, दो हरी मिर्च लिया है और थोड़ा सा मैंने अदरक को ग्रेट कर लिया है। तो इस तरीके से हमें इसे रेडी कर लेना है। तो अब हम गैस पे रखेंगे पेन या फिर कढ़ाई और इसमें मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक बड़ी चम्मच घी। और घी डालने के बाद से जब गर्म हो जाएगा तो हमको उसमें काजू डाल देना है। काजू को थोड़ा सा हमको रोस्ट कर लेना है, फिर उसमें हम अगेन डाल देंगे हरी मिर्च और उसके बाद से हम प्याज डाल देंगे। प्याज थोड़ा सा हम भून लेंगे, बस कलर चेंज होने तक, तो उसमें हम टमाटर डाल देंगे। अब टमाटर तो हमने डाल दिया है, लेकिन इसको सॉफ्ट करने के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो अब इसके ऊपर हम लीड लगा देंगे ताकि अच्छे से टमाटर हमारा गल जाए। तो यहाँ पे देखिए टमाटर अच्छे से गल चुका है। तो इस स्टेज पे हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये मिक्सचर हमारा यहाँ पे ठंडा हो चुका है। तो अब हम लेंगे ग्राइंडिंग जार और इसमें हम इसे रख, डाल देंगे और अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। और अब बारी है methi की फ्रेंड्स। तो कढ़ाई हमको यहाँ पे बिल्कुल भी साफ़ नहीं करना है, वो तो methi ही अपना काम कर लेगी, कढ़ाई को साफ़ कर लेगी। तो यहाँ पे अब हमें गैस का फ्लेम स्लो कर देना है और बिना ऑयल बिना घी का हमको उसी कढ़ाई में जिसमें हमने मसाला तैयार किए थे उसी कढ़ाई में हम methi को डाल करके और थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिड हटा लिया है और ये सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसे ढक करके और छोड़ देंगे साइड में। और यहाँ पे देखिए मैंने लिया है एक पेन, इसमें मैं थोड़ा सा चीनी डाल रही हूँ करीब आधे चम्मच के अकॉर्डिंग, और आधे चम्मच के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ, आधे चम्मच से कम ही होगा। अब हम थोड़ा सा इसे बॉयल होने देंगे पानी को। तो यहाँ पे देखिए पानी बॉयल हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पे फ्रेश मटर यहाँ पे मैं यूज कर रही हूँ, आप फ्रोजन भी यूज कर सकते हैं। तो अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे देखिए ये बॉयल हो चुका है। तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि ये सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम छान लेंगे। और छानने के बाद से हमें इसे तुरंत ठंडे पानी में डाल देना है, बिल्कुल चिल्ड पानी में। इससे ये होगा कि मटर हमारा बिल्कुल हरा रहेगा और cooking प्रोसेस भी इसका रुक जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे ठंडे पानी में डाल दिया है।
और अब इसे हम इसी तरीके से छोड़ देंगे कुछ टाइम के लिए। और यहाँ देखिए methi को मैं बाहर निकाल रही हूँ कढ़ाई में से, क्योंकि ये भी ठंडा हो चुका है। और अब हम अगेन कढ़ाई को या फिर पैन को रखेंगे गैस पे और इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच cooking ऑयल, ये सरसों का तेल है। और इसमें मैं यहाँ पे आधे चम्मच जीरा डाल रही हूँ और दो पिंच मैं यहाँ पे हींग डाल रही हूँ। इसके साथ साथ मैं यहाँ पे डालूँगी जो हमने पेस्ट तैयार किया था ना ग्राइंड करके, वही वाला। तो अब हम इसे गैस का फ्लेम यहाँ पे स्लो कर देंगे और इसे हम चलाते हुए और भून लेंगे। फ्रेंड्स, अभी यहाँ पे आपको कोई भी मसाला ऐड नहीं करना है। आप मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ छोटी इलायची, दो से तीन मैंने बीज निकाल लिया है और वही बीज मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो बड़ी इलायची भी यहाँ पे डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ लाल मिर्च आधे चम्मच और आधे चम्मच हल्दी पाउडर। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और स्वाद अनुसार यहाँ पे मैं नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आपको बहुत संभाल कर डालना फ्रेंड्स,
क्योंकि नमक हमने पहले भी यूज़ किया है।
और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ गरम मसाला और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम एक से दो मिनट के लिए भून लेते हैं। गैस का फ्लेम आपको स्लो रखना है, जब तक ये तेल ना छोड़ दे तब तक हमको मसालों को भून लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिया है एक कप दूध और ये भुने हुए मसाले हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं। इससे ये होगा कि दूध हमारा फटेगा नहीं जब हम इसमें मसाले ऐड करके और नीचे ही इसे हम घोल करके और मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ देखिए ये दूध मैंने रेडी कर लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ देखिए सबसे पहले हम इसमें methi ऐड कर देंगे और इसे हम मैं यहाँ पे मिक्स कर लेती हूँ। फिर जो हमने मटर फ्रोजन करके रखा हुआ था ना, उसे हमें यहीं पे डालना है। तो अब हम साथ में methi और मटर दोनों को यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद से अब इसके अंदर हम डालेंगे दूध, जो हमने मसाले वाले दूध तैयार किए थे ना वही। और अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। यदि आपको थोड़ा सा गाढ़ा लगता है तो और इसमें दूध ऐड कर सकते हैं। यदि आपको पतला लगता है तो आप दूध ऐड ना करें। अब इसे इसी स्टेज पे इसे पका लें। तो यहाँ पे देखिए जैसी कंसिस्टेंसी मुझे चाहिए मैंने वैसा यहाँ पे रेडी कर लिया है। और आपको दिख रहा होगा फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा methi matar malai बन के रेडी हुआ है। अब सबसे ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स हमको यहाँ पे डालना है मलाई, क्योंकि इसका नाम ही है methi matar malai. तो अब हम यहाँ पे दो से तीन चम्मच मलाई ऐड कर लेंगे। और आप इस बात का ध्यान रखें कि मलाई आप जो है एक से दो दिन का ही यूज करें, घर का मलाई यूज करें आप।